जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 जनवरी 2021 के कुम्भ राशिफ़ल के बारे में। जानेंगे कुम्भ राशि से संबंधित लोगों के ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होगा, इन परिवर्तन से लोगों के कैरियर, व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा रहेगा। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है कि हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में जो घंटी का बटन है उसे दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा आप तक सबसे पहले। तो बात करते हैं आज के पंचांग के बारे में। 20 जनवरी शुक्ल पक्ष का बुधवार का दिन होगा। सप्तमी तिथि दोपहर एक बजकर सोलह मिनट तक रहेगी। इसके बाद अष्टमी तिथि शुरू हो जाएगी। सिद्ध योग शाम सात बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद साध्य योग शुरू हो जाएगा। रेवती नक्षत्र दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। फिर अश्वनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव मकर राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक मीन राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद मेष राशि में गोचर कर जाएंगे। राहुकाल का समय दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट से दोपहर एक बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान कोई शुभ अथवा मांगलिक कार्य ना करें और अभिजीत मुहूर्त यानी शुभ समय कोई नहीं है, तो कोशिश करें आज के दिन कोई शुभ अथवा मांगलिक कार्य ना करें। दोस्तों ये जो दिन होगा इस दिन का प्रयोग नए दोस्त बनाने के लिए करें। सामाजिक समारोहों में हिस्सा लें और नए दोस्त बनाएं। आप कुछ नए रिश्ते भी कायम कर सकेंगे। नए लोगों से मिलने का आप अपना फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी भी आपस में बदल सकते हैं। क्या पता किस अवसर पर कौन सा नया द्वार खुल जाए। दोस्तों आज आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि अपने करियर को आगे बढ़ाने के लिए आपको उसे किस और क्षेत्र में बढ़ना चाहिए या फिर बाहर अपने व्यापार को, व्यवसाय को फैलाने की कोशिश करनी चाहिए। अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने का इस समय पर आप पर फितूर सवार है, तो सभी विकल्पों पर विचार करके आगे बढ़ें, इससे आपको लाभ मिलेगा। हो सकता है पैसे से जुड़े किसी मामले में आज आप जोश में आकर कोई गलत फैसला कर बैठें, तो आज काम काज के समय या कोई आर्थिक फैसला लेते समय आप अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें और सोच समझकर फैसला लें। जरूरी नहीं हर आदमी हर समय अच्छा ही निर्णय ले, इसलिए हो सकता है आप कोई फैसला आपका ही नुकसान करें, इसलिए संभल कर निर्णय लेने की आवश्यकता है। और आज का जो दिन है वो आपके रोमांस के लिए बहुत उत्तम है। अकेले लोगों को उनके पार्टनर से मिलन होगा। अगर रिश्ते में पहले से बंधे हैं तो आप आज जान पाएंगे कि वह पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है। उसे आप भी ढेर सारी खुशी और प्यार देने की कोशिश करें तो आप दोनों खुश रहेंगे। जो समस्याएं आपको परेशान कर रही हैं उन्हें हल करने की कोशिश करें। होशियारी से, चतुरता से, कूटनीति के दाव पेंचों की जरूरत होगी। जो लोग अब तक पैसे को बिना सोचे विचार खर्च कर रहे थे उन्हें पैसे की बहुत आवश्यकता पड़ सकती है, तो खर्चे सोच समझ कर करें। परिवार के साथ सामाजिक गतिविधियां सभी को खुशी देंगी और आपके प्रिय की खराब तबीयत के चलते रोमांस को दरकिनार होना पड़ सकता है। व्यवसाय में किसी धोखेबाजी से बचने के लिए अपनी आंख कान खुले रखें। खाली समय का सही इस्तेमाल करें। रिश्तेदारों को लेकर जीवन साथी के साथ कोई नोकझोंक संभव है और स्वास्थ्य का भी थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। धन संपत्ति में सामान्य वृद्धि होगी। परिवार में खुशियों भरा माहौल होगा। प्रेम आदि में संबंध सामान्य होंगे। व्यवसाय में सामान्य बढ़ोतरी होगी और दाम्पत्य जीवन में भी नोकझोंक संभव है। अपने शब्दों का सोच विचार कर इस्तेमाल करें। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।